तो स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Predators Wrestling में। तो दोस्तों आज हम आपको एक्सप्लेन करने वाले हैं क्या हुआ AJ Styles और कोडी रोड्स के मैच के अंदर। दोस्तों पहला एंट्रेंस को AJ Styles का होता है, उसके बाद आता है कोडी रोड्स। दोस्तों ये एक बहुत ही खतरनाक रेसलिंग मैच होता है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों डब्ल्यू डब्ल्यू ने इस बैकलैश में रेसलिंग मैच के ऊपर ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट किया रैदर देन सुपरस्टार। क्योंकि दोस्तों अगर ऐसा मैच होता कोडी रोड्स और Brock Lesnar के बीच एक और बार बैकलैश, तो बहुत ज़्यादा मज़ा आ जाता। लेकिन ये मैच भी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है दोस्तों। इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक तरीके से एथलेटिक मूव्स दिखाते हैं AJ Styles, और AJ Styles को धर दबोचते हैं कोडी रोड्स। दोस्तों ये कोडी रोड्स और AJ Styles के बीच बहुत ही ख़तरनाक तरीके से ब्रॉल भी होता है इस मैच के अंदर, लेकिन कोडी रोड्स को AJ Styles एक बहुत ही ख़तरनाक सुप्लेक्स लगा देते हैं दोस्तों। इस सुप्लेक्स के बाद एक किमोरो लॉक भी लगाते हैं AJ Styles, जिसकी वजह से अनाउंसमेंट को भी ये भी कहना पड़ता है कि Brock Lesnar का मैच याद आ चुका है, क्योंकि दोस्तों लास्ट ईयर Brock Lesnar और कोडी रोड्स के बीच मैच हुआ था, जिसके अंदर बस्ट अप कर दिया था कोडी रोड्स ने। तो दोस्तों डब्ल्यू डब्ल्यू ने इस बार Brock Lesnar का नाम लिया है, तो दोस्तों आने वाले वक्त में Brock Lesnar का रिटर्न हो सकता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर किक लगा दी थी कोडी रोड्स ने AJ Styles पर, और दोनों सुपरस्टार एक दूसरे को किक लगाकर बेहोश हो जाते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर कोडी रोड्स का मूव लगाने की कोशिश करते हैं क्रॉस रोड्स, लेकिन AJ Styles का मूव लगा देते हैं कोडी रोड्स। ये देखकर बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ख़तरनाक तरीके से रोलिंग ख़तरनाक पावर स्लैम लगा देते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर AJ Styles नेक ब्रेक करने की कोशिश करते हैं कोडी रोड्स की। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ख़तरनाक तरीके से पछाड़ देते हैं। मुझ कुछ लोगों को ऐसा लगता था कि इस बार AJ Styles जीत जाएंगे, लेकिन कोडी रोड्स कम बैक करते हैं। उसके बाद क्रॉस रोड्स लग जाता है दोस्तों। ये ख़तरनाक तरीके से कोडी कटर था, जिसकी वजह से दोस्तों उसके बाद यहाँ पर फेनोमिनल फोरआर्म लग जाता है AJ Styles का। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर कोडी कटर लगाने की चक्कर में होते हैं दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर क्रॉस रोड्स लग जाता है, जिसकी वजह से इस मैच को जीत लेते हैं कोडी रोड्स। तो दोस्तों आपको ये मैच कैसा लगा और ये रेसलिंग मूव्स कैसे लगे आप हमारी चैनल पे ज़रूर बताइएगा। ये क्या हुआ दोस्तों ब्लड लाइन केविन ओवेंस और Randy Orton के मैच के बारे में दोस्तों। होंगा हमला कर देते हैं दोस्तों और ये मैच को जीतने की फिराक करते हैं दोस्तों। लेकिन दोस्तों यहाँ पर Randy Orton रिटर्न करते हैं दोस्तों इस मैच के अंदर। दोस्तों आप तो देख सकते हैं यहाँ पर Randy Orton और टामा टोंगा एक दूसरे के साथ फेस टू फेस हो जाते हैं और ऑडियंस का रिएक्शन ही कुछ और हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा चीयर अप हो जाता है दोस्तों। उसी के बाद यहाँ पर Randy Orton ने अपना स्लैम लगा दिया और यहाँ पर जीतने की कोशिश के लिए एक ख़तरनाक सी डीडीटी लगा दी, लेकिन दोस्तों ये कुछ भी काम नहीं आती Randy Orton की। उसी के बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को मालूम ही होगा एक R K O out of nowhere पड़ जाता है टामा टोंगा को। उसके बाद यहाँ पर केविन ओवंस चेयर से मार मार कर टामा टोंगा की हालत ख़राब करते हैं और जीतने के करीब ही जाते हैं कि अचानक दोस्तों टामा टोंगा के भाई का इंटरफेरेंस होता है और यहाँ पर blood line Solo Sikoa Kevin Owens पर अपना फिनिशर मारकर जीत लेते हैं। तो दोस्तों ब्लड लाइन के न्यू मेंबर टामा टोंगा के अपने भाई है दोस्तों। दोस्तों आपको ये अपडेट कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching, see you later from Predator Wrestling.